हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज की इस वीडियो में जो है मैं आप सभी को ये बताने वाला हूँ कि Amazon pay later से आप EMI पे कोई भी सामान कैसे खरीद सकते हैं। तो इस वीडियो में जो है मैं आप सभी को इस टॉपिक के ऊपर पूरी जानकारी देने वाला हूँ। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले जो है हमको अमेज़ॉन एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद हम ये देख लेते हैं कि हमको कितना लिमिट मिला है। तो यहाँ पे लिमिट देखने के लिए amazon pay later का लिमिट देखने के लिए यहाँ पे नीचे की तरफ किनारे पे लास्ट में जो है आप सभी को यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पे जो आप सभी को कर देना है क्लिक। क्लिक करने के बाद जो है अमेज़ॉन पे वाले ऑप्शन पे चले जाते हैं हम, और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमको जो है चालीस हज़ार की लिमिट मिली हुई है, यानी कि हम जो है चालीस हज़ार तक का सामान जो है ख़रीद सकते हैं Amazon pay later से, किस्त में भी और नॉर्मल भी जो है हम ख़रीद सकते हैं। फिर उसका पेमेंट जो है हमको अगले महीने देना पड़ेगा। ठीक, अगर चालीस हज़ार से ज़्यादा होगा तो हम नहीं ख़रीद पाएंगे, और चालीस हज़ार से कम होगा यानी कि दस हज़ार का जो है हम सामान किस्त पे लेते हैं तो हमारा जो चालीस हज़ार जो लिमिट है उसमें से दस हज़ार माइनस हो जाएगा और हमारा बैलेंस बचेगा तीस हज़ार रुपये। ठीक है, तो कुल मिलाकर ये है कि हम चालीस हज़ार के बजट का जो है सामान किस्त में यहाँ पे ख़रीद सकते हैं। तो चलिए जो मैं आपको ऑर्डर करके दिखाता हूँ। हम जो है यहाँ पे सैमसंग मोबाइल ख़रीदने वाले हैं, तो हम सैमसंग मोबाइल लिख देते हैं और यहाँ पे जो है हम ये वाला मोबाइल है Samsung Galaxy M thirty two, तो इस मोबाइल पे क्लिक कर देते हैं। इसी मोबाइल को जो है हम किस्त में ख़रीदने वाले हैं। तो नीचे की तरफ आप सभी को चले आना है। ये जो मोबाइल है ये है पंद्रह हज़ार रुपये का, यानी कि चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का है। फिर उसके बाद जो यहाँ पे बाय now का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको जो है थोड़ी सा इंतज़ार करना पड़ेगा और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सेलेक्ट पेमेंट मेथड का ऑप्शन आ रहा है। ठीक, तो यहाँ पे जो है आपको पेमेंट करने को पूछेगा कि आप किससे पेमेंट करना चाहते हैं। तो यहाँ पे जो है आपको Amazon pay later का ऑप्शन दिखाई देगा और हमारा जो अवेलेबल लिमिट है वो भी दिखाई दे रही है कि चालीस हज़ार रुपये हमारी लिमिट है। ठीक, किस्त में मोबाइल लेने के लिए आपको क्या करना है, मतलब कि EMI में अगर आप मोबाइल लेना चाहते हैं तो यहाँ पे जो है आप सभी को ये वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पे जो है आपको कर देना है क्लिक। क्लिक करने के बाद जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमको जो है कितने वाली EMI मिलती है, कितने महीने की। तो सबसे पहले वाली EMI यहाँ पे आप देख सकते हैं जो सेलेक्ट है वो तीन मंथ की है। ये जो है नो कॉस्ट EMI है, यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं, यानी कि आपको जो है टोटल पंद्रह हज़ार रुपये ही देना पड़ेगा। तीन महीने में अगर आप पैसा तीन हिस्सा करके देंगे तो टोटल जो है आपको पंद्रह हज़ार रुपये ही देना पड़ेगा। पंद्रह हज़ार से ऊपर जो है आपको कोई भी पैसा नहीं देना है। तो इसको जो है हम नो कॉस्ट EMI बोलते हैं। ये तीन महीने की है और इसमें जो है आपको चार हज़ार नौ सौ पचास रुपये जो है हर महीना पैसा पेमेंट करना पड़ेगा। ठीक, फिर उसके बाद जो है दूसरे नंबर पे ये वाली EMI आ रही है, ये जो है छः महीने की EMI है और ये भी जो है नो कॉस्ट EMI है। इसका मतलब ये है कि हमको जो है छः महीने में जो है छः हिस्से करके जो है पंद्रह हज़ार का देना पड़ेगा और ये भी जो है हमको केवल टोटल पंद्रह हज़ार रुपये देना पड़ेगा, पंद्रह हज़ार से एक रुपये भी जो है ज़्यादा यहाँ पे देना नहीं पड़ेगा, ठीक है। और ये भी जो है नो कॉस्ट EMI है और इसमें जो है हमको पेमेंट करना पड़ता है दो हज़ार चार सौ पचहत्तर रुपये पर महीना जो है हमको देना पड़ेगा। फिर उसके बाद जो है तीसरी EMI हमको देखने को मिलती है, इसमें जो है हमको नौ महीने का किस्त देना पड़ता है और इसमें जो है हमको सत्रह सौ उनहत्तर रुपये जो है हर महीने देना पड़ेगा। और इसका आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है तीन जो है यहाँ पे EMI के ऑप्शन जो है देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो हम जो है यहाँ पे छः महीने वाली नो कॉस्ट EMI वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेते हैं। इसमें जो है थोड़ी आपको ब्याज देना पड़ सकता है ये नौ महीने में, तो हम जो है छः महीने वाला सेलेक्ट कर लेते हैं। और फिर उसके बाद जो है यहाँ पे चूज़ EMI प्लान का ऑप्शन है, उस पर क्लिक कर देना है, ठीक। क्लिक करने के बाद जो है आप सभी को नीचे की तरफ चले आना है और यहाँ पास जो है हम एकदम लास्ट में चले आते हैं और यहाँ पे जो है आपको कंटिन्यू का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, इस पे जो है आप सभी को कर देना है क्लिक। और क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका एड्रेस पूछेगा, तो आप जो है यहाँ पे अपना एड्रेस भर दीजिएगा। अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे चेंज भी कर सकते हैं। फिर उसके बाद जो है प्लान योर ऑर्डर का, सॉरी प्लेस योर ऑर्डर का जो ये ऑप्शन दिखाई दे रहा है यहाँ पे लास्ट में नीचे की तरफ, इस पे जो आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका ऑर्डर जो है वो कंफर्म हो जाएगा। और यहाँ पे जो है आपका ओटीपी भी आएगा, तो ओटीपी भी जो है यहाँ पे शायद भरना पड़े। तो इस तरीके से जो है आप EMI पे Amazon pay later से EMI पे जो है कोई भी सामान खरीद सकते हैं। क्योंकि मैं इस को ऑर्डर नहीं करना चाहता हूँ तो आगे की जो है मैं प्रोसेस नहीं करना चाहता हूँ। इसमें जो है आपको सिंपल प्लेस योर ऑर्डर पे क्लिक करेंगे तो आपका ऑर्डर जो है वो कंफर्म हो जाएगा और आप इस तरीके से जो है Amazon pay later से जो है कोई भी सामान खरीद सकते हैं, ठीक। तो दोस्तों इस वीडियो में केवल इतना ही था। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग समझ ही गए होंगे कि Amazon pay later से EMI पे कैसे सामान लिया जाता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, कुछ भी कहना हो तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। चैनल अच्छा लगे तो चैनल को जो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद, जय हिंद।